हेलो दोस्तों, राधे राधे। आशा करती हूँ कि आप सभी लोग खुश होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। आज मैं आप लोगों को बताने जा रही हूँ कि प्रदोष व्रत कब करना है। अधिक मास श्रावण कृष्ण पक्ष में जो प्रदोष व्रत पड़ेगा, यह प्रदोष व्रत कब है, प्रदोष किस समय प्रदोष काल पड़ेगा, जिसमें भगवान शंकर की आराधना करनी है। जैसा कि हम सभी लोग जानते हैं, प्रदोष व्रत भगवान शंकर को समर्पित होता है। इस बार जो प्रदोष व्रत पड़ रहा है, यह अधिक मास कृष्ण पक्ष और श्रावण के महीने में प्रदोष व्रत पड़ रहा है, जो कि अब यह प्रदोष व्रत आपको तीन साल के बाद ही मिलेगा। अधिक मास पुरुषोत्तम मास भगवान श्री कृष्ण को समर्पित है और प्रदोष व्रत जो है वह भगवान शंकर को समर्पित है। इससे यह बहुत ही सुंदर योग बन रहा है भगवान शंकर और भगवान विष्णु की आराधना करने के लिए। जैसा कि हम सभी लोग जानते हैं कि हर महीने में दो बार प्रदोष व्रत पड़ता है, एक कृष्ण पक्ष में, एक शुक्ल पक्ष में। जो कृष्ण पक्ष का व्रत है वह इस बार प्रदोष व्रत पड़ रहा है। त्रयोदशी तिथि पर जो व्रत पड़ता है उसे प्रदोष व्रत कहते हैं। प्रदोष व्रत है इस बार 13 august 2023 दिन रविवार को। रविवार को पड़ने के कारण इस प्रदोष व्रत को रवि प्रदोष भी कहा जाता है। आर्द्रा नक्षत्र सारा दिन रहेगा। द्वादशी तिथि का आरंभ होगा आठ बजकर के इक्कीस मिनट से प्रातः। शाम के समय में आपको त्रयोदशी तिथि भी मिलेगी, त्रयोदशी तिथि लग जाएगा शाम के समय में। प्रदोष काल रहता है, जैसा कि हम सभी लोग जानते हैं, प्रदोष काल होता है सूर्यास्त से 45 मिनट पहले और सूर्यास्त के बाद 45 मिनट के बाद के समय को प्रदोष काल कहते हैं और इस समय को गोधूली वेला भी कहा जाता है। यह पूजा करने का सबसे सुंदर और उत्तम समय होता है भगवान शंकर की पूजा करने के लिए। प्रदोष काल में शिवालय जाना चाहिए। जो कोई भी व्रत हो कोशिश करें उन्हें शिवालय जरूर जाएं और शिवालय में जाकर के भगवान शंकर, माँ पार्वती, गणेश जी, कार्तिकेय जी, नंदी जी, पूरे शिव परिवार की भक्तिपूर्ण भाव तरीके से आराधना करें, पूजा करें। भगवान शंकर के अभिषेक करें। दूध, दही, गंगा जल, शहद, जो जो चीजें हों आपके पास में यथाशक्ति उन हर एक चीजों को समर्पित करें। फूल भगवान को, फूल में आग का फूल बहुत पसंद है, धतूरे का फल, धतूरे का फूल, यह सारी चीजें, बेलपत्र, यह सब चीजें भगवान शंकर को अर्पित करें। जो ऋतु फल हो वह अर्पित करें।
इस तरह से प्रदोष व्रत को धारण करें। दूसरे दिन सोमवार को प्रातः 9 बजे के पहले ही व्रत का पारण कर लें। चतुर्दशी तिथि लगने से पहले व्रत का पारण अवश्य कर लें। मेरा ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में अवश्य बताएं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।